किसान मित्रों, सादर नमस्कार। स्वागत है आपका एक बार पुनः आपके अपने चैनल Agri Sharad में। किसान मित्रों, इस समय जो है आपके गन्ने के फसल में सफ़ेद मक्खी का प्रकोप अधिक दिखाई पड़ रहा है। सफ़ेद मक्खी गन्ने के लिए एक महत्वपूर्ण रसचूसक कीट है, जो तमाम तरह के अन्य फसलों को भी नुकसान पहुंचाते हैं। सफ़ेद मक्खी के प्रकोप से आपका गन्ना पीला पड़ने लगता है। इसके नुकसान के बारे में आपको तब पता चलता है जब आपकी पूरी फसल पीली दिखाई पड़ने लगती है। आप अपने फसल की निगरानी करते रहें। इसका प्रकोप एक किनारे साइड से ही शुरू होता है और धीरे-धीरे बढ़ता जाता है। आप अपने फसल की निगरानी करते रहें या निगरानी करने का एक तरीका बताएं, आप अपने फसल के चारों तरफ येलो ट्रैप लगा दें और सुबह शाम देखते रहें। यदि उस येलो ट्रैप पे सौ से अधिक मक्खी चिपक गई हैं तब आपको कंट्रोल करने का समय आ चुका है। किसान मित्रों, सफ़ेद मक्खी का जो अंडा है वो पत्तियों के निचली सिराओं पे, मध्य सिराओं पे चिपका हुआ दिखाई देता है। बाद में जब निम्फ बनता है ये हल्के पीले रंग के या बाद में काले चमकीले रंग के हो जाते हैं, चपटे रूप में दिखाई पड़ते हैं। आप पत्ती को पलट के देखेंगे उल्टे साइड पे तो अंडाकार आकार का आपको दिखेगा। इसके कंट्रोल के लिए बात करें तो यदि आपकी फसल मौजूदा हालत में स्प्रे करने के लायक है तो आप इमिडाक्लोप्रिड ले लें, सत्रह दशमलव आठ प्रतिशत एस एल डेढ़ सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से, और ढाई सौ लीटर पानी में घोल बनाकर स्प्रे कर दें। यदि आप देखें स्प्रे करने के कगार पे नहीं है तो आप एसी फिट ले लें 125 ग्राम और साढ़े बारह किलो क्यूनालफास पाउडर, दोनों को अच्छे तरह मिला लें। मिलाने के बाद में आप डस्टिंग कर दें, इससे भी इसको कंट्रोल किया जा सकता है। किसान मित्रों, आपको जानकारी के लिए बता दें कि आप अपने फसल को अधिक जल भराव और पानी के तनाव दोनों से बचें। अधिक जल भराव होता है तब भी white fly अधिक बढ़ता है, या पानी का तनाव पौधों पर होता है तब भी white fly अधिक बढ़ती है। तो आप अपने फसल की निगरानी करते रहें। यदि आपके फसल में भी इसके लक्षण दिखाई दे रहे हैं तो आप तत्काल कंट्रोल करें। किसान मित्रों, मेरे द्वारा दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने अन्य किसान मित्रों को भी शेयर करें। अगले वीडियो में मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए किसान मित्रों नमस्कार।